नमस्कार वंदे मातरम भारत माता की जै भी शायद इसी वज़े से वहां से पलायन करना पड़ा उनको भी और अभी जो बंगाल में जो खालात हो रहे वो भी हम लोग देख रहे हैं बंगलादेश में भी हम लोग देख रहे हैं कि क्या हो रहा है पलबेक्स 3 जो गलत तरीके से किसी भी सुवी धाने काईदे को नहीं मानकर हर चीज गलत कर रही है और सरकार उसको रोकने में बकाईदा नाकाम रह रही है क्यूंकि जनता कभी भी बिना इतनी सक्षम नहीं है कि वो अपना हक मांग सके और नहीं मिलने पर छीन सके बंगाल में आज जो हुआ है डॉक्टर बीटिया के साथ वो कहीं भी हो सकता है वो आपकी बेटियों के साथ भी हो सकता है अगर इतनी सारी चीजे हो रही और हम फिर भी ये सोच रहें के हाँ यार सब ठीक हो जाएगा तो अभी भी हम लोग मुर्खिता की कगार पर घड़े ह अगर ठीक होना होता ना तो मैं बहुत सी बार बोल चुकी हूँ कि इस देश में सबसे बड़ा दुर्भाग्य हमारा ये है कि इस देश की न्याई व्यवस्ता और कानून व्यवस्ता दोनों ही लूली, लंगडी, अंधी और बहरी है सालों लग जाते हैं जैसे निर्भया की माने आठ साल तक चपल घी से तब जाकर उन हरामजादों को सजा मिली बहुत सारे केस में इन लोगों को फासी नहीं दी जाती है क्योंकि हम जैसे आप जैसे लोग, मिडल क्लास लोग, क्योंकि अमीर तो ना 50 करोड, 100 करोड के तोफे देकर अपने टेक्स बचा लेते हैं आपके और मेरे जैसे मिडल क्लास लोग जो टेक्स भरते है उन हरामजादों की रोटिया हम लोग जैसे लोगों के पैसों से निकालती है सरकार फिर भी हम लोग चूप है हम डरते हैं कि अगर 31 जुलाई चली गई 31 अक्तूबर चली गई और हमने टेक्स नहीं भरा तो हमें इ लिजन यही है कि इन हरामजादों की रोटिया जो भिकमंगे बाहर रहे अंदर रहे ना इनकी माओं को कोई पड़ी है क्योंकि इन लोगों नहीं सूवर को पैदा ही इस वज़े से किये होते हैं कि या तो तु घर में मुफ्त की हराम की रोटिया खा या जेल में खा और हमा कि फास्ट्रेक कोट में चला जाएगा इनका केस किस चीज का फास्ट्रेक कितने ऐसे केस है जिन में अपने बकाईदा छे महिनों में उसका निकाल ला दिया है एक निकाल के दिखाओ कभी ने तो किस चीज का फास्ट्रेक चल रहा है फास्ट का मतलब तो पहले समझो इस ल करने का लेकिन अगर किसी रेपिस्ट को पकड़ा जाए तो उसके लिए इतनी हद तक सबूते मांगते हैं कि जिनकी बेटी पर ये गुजरता है न वो लोग उमीद तक छोड़ देते हैं कि इस घटिया न्याई व्यवस्ता से हमें कोई न्याई भी मिलेगा मतलब आप सोचो उस बाप की आप मनोस्तिती सोचो कि आज हम जिस समाच से बिलॉंग करते हैं वहाँ लड़किया अपने माँ बाप के सामने कुछे कपड़े तक पहनने से मतलब के परेश करती है कि नहीं वो मरियादा है हमें वो अनुशाशन है वो परमपराए हम लोग निभाते हैं मतलब आप उस बाप की मनोस्तिती सोचो जब उसके सामने उसकी बेटी को बकाईदा उसके शरीर पर एक भी कपड़ा नहीं पड़ा हुआ था और वो जब उनको लेने पहुचे होंगे बलबना उनसे पूछा गया बिना पूछे पोस्त मॉटम हो गया लाशे जला दी गई और मुक बधिर की तरह उसके माबाप देख रहे थे ये बहुत ही दुख दायक पीड़ा दायक है लेकिन सबसे बड़ा दुरपाग्य है हम नहीं समझते है हम के हमारे आपके जैसे लोग सुछते है अरे भाई हम तो यूपी में बैठे हमको बंगाल से क्या हम तो गुजरात में बैठे हमको बंगाल से क्या बंगाल वाले करें पर ना 57 मुसलिम देश एक हो गए थे हिंदू हो का सिर्फ एक ही देश है मैं ये बूल देती हूँ फिर भी हम लोग इस देश में भी जातियों में इतनी गंदे तरीके से फसे पड़े हैं मैं ब्रामन तू ये वो ये मलब उस चीज में समुचे आई नहीं रहे हमने कभी ये सोचा कि एक दलित की बेटी भी हमारी बेटी है एक ब्रामन की बेटी हमारी बेटी है और इसी चीज का लाबना ये सूवर उठाते हैं आप जितना बटोगे ना उतना कटोगे ये बात सत्य है जो योगी जी ने कहिए अभी भी वक्त रहते सुधर जाओ हिंदू हो ये बोल और मेंटालीटी जो उनके दिमाग में पल रही है कि हम कहीं भी जाए किसी की रोक टोग हम नहीं सहेंगे ये प्लीज ये नोटंकिया बन करवा दो क्यूंके निर्भया कांड की वक्त शीला दिक्षित जो दिल्ली की सीएम थी ना उनका ये स्टेट्मेंट था कि सबसे पहल कि बेटिया गलत है या उनको जीने का अधिकार नहीं है लेकिन आप लोगों को परिस्थिती समझ में आनी चाहिए कि किस जगे पर क्या हो सकता है फ्रीडम दीजिए उसकी मनाई नहीं है और मुझे तो आज तक ये समझ में ही नहीं है कि लोग कपड़े छोटे पहनने को बेटियों को नहीं से मौडन करो उनकी सोच इतनी सक्षम बनाओ कि सामने वाला इंसान ना हाथ लगाने से पहले सौ बार सोचे ये रील में नंगे नाच करने से कुछे नहीं होगा अपनी बेटियों को ना कराटे सिखाओ तलवार चलाना सिखाओ ठीक है ना इतनी सक्षम पनाओ कि किसी को भी ना दो थपड लगा सके ना कि उससे डर कर भागे और दूसरे दिन बोले के नहीं मुझे कॉलेज नहीं जाना है क्योंकि रस्ते में वो लोग मुझे परेशान करते हैं और माबाप भी यह सोचते हैं अरे भाई छोड़ो यार हम किस भसड में पढ़ेंग बगी इस नहीं व्यवस्ता से अगर आप उम्मीद करते हो कि छे महिने में किसी भी केस का निकालो जाएगा तो मेरे को तो बहुत असी आती है आप भी हस सकते हो वैसे यह बहुत बड़ा संदेश था अगर आपको समझ में ना आया हो तो यह वीडियो दुबारा जरूर देखना है नमस्कार